मेरे को अचानक से एक दोहा याद आ गया कल करेसो आज कर आज करेसो अब वाला तो इसलिए सोचा कि यहां पे डिलीट करने के बाद जो लोडर दिखना चाहिए वो बाद में क्या बनाएंगे अब ये बना देते हैं तो इसलिए सुचा कि अब ये बना लेते हैं लोडर को तो लोडर दिखाने के लिए क्या करना चाहिए हमें तो मैं जाता हूँ बुटि स्ट्रैप के पास और क्या हम तो मेहनत करना चाहते नहीं कि लोडर बिना ऐसी ऐसे से बस बना बनाया इस ट्रैप लोडर इस ट्रैप फोर वर्जन हमें यूज़ किया है तो फोर वर्जन नहीं है इस ट्रैप फोर वर्जन है ठीक है भूट इस ट्रैप 4.2 में दिखा रहें कोई बढ़ है किपिनर होगा इदर आपके हैं मज़ा गया है कि यह वाला इस्पिनर उठा लेता हूं है और देख लेते हुए वैसे इस्पिनर है क्या और किस किस दिराखा है यह तो मैं जानी आ रहा है यह भी देम है वही इनिमेशन यूज करूँगा यह छोटा वाला तोर बुड़िया है नहीं वही color pool है animation ठीक है तो मैं यह वाला animation यूज़ कर लूँगा तो यह पहला वाला है पहले वाले का दूसरा वाला है दूसरे वाले इसी को मैं copy करता हूँ और क्या करूंगा बस लाओंगा नीचे button के पास ठीक है और यहां पे enter कर देंगा आयसे ठीक है आयसे save करके run करते है program shift 5 दबा के मैं करता हूँ नहीं आया देखते है यह bootstrap 4 वर्जन है तो मैं जाता हूँ get started पे और bootstrap version 4 का css उठाता हूँ यहां से ठीक है उठाया यह वाला मैं इधर पे click करना चाहिए तो नहीं वाला पे ठीक है यह 4 वर्जन को मैं हटा देता हूँ problem कुछ आएगा तो देख लेंगे ठीक है देख लेंगे problem आएगा 4.0 के वर्जन में तो लेकिन अभी मैं 4.2 .1 वर्जन डाला अब देखता हूँ है कि लोडर दिखाई देता है कि नहीं वाँ लोडर तो आ गया मजा आ गया ठीक है चलिए तो इस लोडर लेकिन उपर दिख रहा है मजा नहीं आ रहा है दे देंगे मार्जन थोड़ा सा और क्या यह मैं टू कर दू दे देते हैं मार्जन अब ही बढ़िया है मार्जन आ गया नीचे अब बढ़िया लग रहा है तो मैं क्या करूँगा कि जैसे ही इस बटन पे क्लिक हो डिलीट वाले बटन पे तो यह बटन हाइड होना चाहिए यह वाला बटन सो करना चाहिए ठीक है और जैसे ही वहाँ से सर्वर से रिस्पॉंस आजा सक्सिस का तो इस लोडर को हाइड करेंगे और इस बटन को जो है सो कर देंगे यही काम हमें करना है तो मैं क्या करूँगा मैं delete का जो button है उसको करता हूँ उपर और loader को नीचे लाता हूँ यह तो back tick वाले में के अंदर सारा code लिखा हुआ है आप समझे रहा हूँगे अब यहाँ पर loader आ गया तो मैं इस loader को center में रखता हूँ ठीक है डिलीट करना होगा तो इस delete button को पर जैसे ही click करेगा और एस पर click करेगा तो loader को so करेंगे इसको delete button hide करेंगे और जैसे ही server से response आगा success का तो loader को जो है hide करेंगे और बटन को delete button को so कर देंगे बास यह तो काम करना है और का काम करना है ठीक है यहाँ पर loader आया मैं लोडर में आता हूँ नीचे ठीक है और डिलीट रिकॉर्ड अच्छा सक्सेस से पहले जो इवेंट होता है ठीक है कम्प्लीट इवेंट भी आता है लेकिन मैं उसका इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ ठीक है बिफोर सेंट इवेंट में बता दिया था आपको क्या होता है कैसे होता है ठीक है तो डॉलर डॉट अब हाइड करने के लिए क्या है तो हाइड करने के लिए जेक वेरी में एक क्लास है ठीक है, jQuery में एक class है hide करने के लिए ठीक है जैसे यहाँ पर मैं class pass कर देता हूँ, जैसे अभी मैं दिखाता हूँ आपको ठीक है, तो अभी loader गोम रहा है, तो loader अभी गोमी रहा है लेकिन यहाँ पर d-no any, ठीक है, एक class जैसे यहाँ पर हम add कर देंगे तो जो loader वाई है यह गया बजाएगा, ठीक है, यह loader गया बजाएगा, सब कुछ गयाब हो गया, क्योंकि मैंने हमें remove करना है, by default जैसे page load हुगा, तो loader नहीं दिखना चाहिए, मतलब d-no उसमें by default पहले से लगा रहेगा जैसे मैंने पहले से लगा के रखा, यहाँ पर d-no लगा रहेगा, ठीक है, तो जैसे ही send before event execute हो, तो यहाँ पर हम जा करेंगे remove class करेंगे, ठीक है, remove class, और कौन सा class remove करना है, तो d-no class को loader से remove करेंगे, ठीक, और फिर d-no add करेंगे कि इसमें delete वाले बटन पर, ठीक है, तो delete वोला बटन का क्या class है, यह वाला class है, mm, थोड़ा सा समस्या होगा, ठीक है, कोई बटने, पहले तो मैं समस्या आएगा तो दिखाता हूँ, क्या समस्या मैं सुझ रहा था कि यह आएगा, ठीक है, मैं easy को यहाँ से करता हूँ, कॉंपी, जब समस्या आ जाए, तब दिखाता हूँ मैं आपको, और अगर आएगा है नहीं, तब तो बड़ी अच्छी बात है, तो add कर देंगे d9 इसमें, और जैसे ही success का response आएगा, ठीक है, तो इसी दोनों को मैं करूँगा यहाँ से, copy, और done का आगया, ठीक है, तो जैसे ही done का response आया, हम क्या करेंगे, जो loader है, loader में हम add कर देंगे, d9 को loader में add करेंगे, ताकि loader hide हो जाए, और remove कर देंगे d9 को delete button का, ठीक है, जो delete button है, उसको हमको hide करना होगा, जो so करना होगा delete button, तो delete button को so करने के लिए d9 को grab करना होगा, तो मैं grab करना होगा, ठीक है, सलिए जी, देखते हैं, ध्यान से देखिएगा क्योंकि तुरंते गया भजाएगा ये देखिएगा लोडर आया हूँ चला भी गया तुरंते ठीक है अब रिकॉर्ड नहीं है आप सुचने होगे प्रॉब्लम तो आजा नहीं देखते हैं प्रॉब्लम आता है कि ये लिए अगला रिकॉर्ड में एंटर करता हूँ अगला रिकॉर्ड में एंटर कर देता हूँ इसको कट किया अब क्या करूंगा इस वाले को मैं पहला वाले को डिलेट बारता हूँ ठीक लोडर सभी में दिखाई दे दिया मजा नहीं आया मजा नहीं आ रहा है इसे में तो तब हम क्या करेंगे याद है आपको मैंने इच मेथड का बताया था आपको इस्तेमाल करके तो इच मेथड का भी हम इस्तेमाल इसी तरह से इधर करेंगे ठीक है तो मैं क्या करता हूँ लेकिन मैं देल अंडरेस्कोर इल इकवर्ड टू दिस को मैं इसमें पास कर लेता है दिस मैंने जिस पर मैंने क्लिक कर रहा है ठीक है अब यहां पर मैं आता हूँ ठीक है यहां पर आया ठीक है सभी स्टूडेंट में इसको मैं लगा दूगा ठीक है इस वाले में लगा दिया अब भी एक प्रोब्लम आएगा क्या प्रोब्लम आएगा दिखाऊंगा मैं आपको क्या प्रोब्लम आएगा क्लिक किया इस पे ठीक है लोडर इधर भी दीख गया है मतलब सारे लोडर में दिखाई देगा हो तब क्या करना होगा हमें इता मुसीबत हो गया तो हमें करना होगा ये इधर आएंगे डेल अंडरिस्कॉर लोड इयार ठीक तो अब हमें क्या करना पड़ेगा यहां पे बहुत अच्छा टेकनिक होता कि जो इच मेथर का मैंने इस्तेमाल करके पहले आपको दिखाया था इवेंट ट्रिगर करके इच मेथर होगा फिर उसके बाद जैसे मैं अगर अब से आखरी मैं आपको करके दिखा दूँ तो मैंने आपको बताया था बाद Kamsa Element है? तो ये ispinner है थेक? तो हमें क्या करना पड़ेगा Next Element सेलेक्ट करना पड़ेगा छिक? इसепी Iова बटन के जो बाद वाला loaded है सिर्फ वही लोडर में class को add करो या то class को remove करो हमें ये करना होगा तो Java Script में जहां तक मुझे आद है next sibling method होता था ठीक है, लेकिन jQuery में कौन सा method होगा तो जहां तक मुझे लगता है कि कौन सा method होना चाहिए मुझे मालूम नहीं कौन सा method होना चाहिए next method सायद है ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं पहले Ajax वाला code को guy up कर देता हूँ Ajax के code को guy up क्या मैं करूँगा इसको comment करता हूँ ऐसे, और यहाँ पर मैं आलता हूँ पहले, ठीक है dollar ठीक है, जिक query के style से select किया, और next method को call कर लूँगा ठीक console goal goal.show delete loader ठीक कुछ मोबाइल दो मेरे एट कर देते हैं ठीक है delete दे लिए name ठीक name में गाइब हो गया ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अब मैं इस record को delete करना चाह रहा हूँ राइट इस पर click किया okay पर click किया अब console पर देखते हैं ठीक console पर देखा तो आ गया है देखिए ठीक है तो अब क्या करेंगे किसी delete element में हम क्या करेंगे किसी delete element में हम fit करेंगे load ठीक देखते है ला राके की काम करता है या ने ठीक है हम हम यहां पर यह है ऐसे पास किया और यहां पर यह है ऐसे पास किया ऐसे किया अब चलिए फाइफ shift फाइफ दबाके refresh करता हूं मैं एक बार और आता हूं इस पर क्लिक करता हूं yes यह देखिए इस पर क्लिक करता हूं यह देखिए थोड़ा जल्दी गायब हो जा रहा है तो इसलिए मैं क्या करूंग यह student dow पर आता हूं यह फिर servlet पर आता हूं ठीक है यह dow कि दर यह है ठीक है थोड़ा जल्दी श्लिप कराता हूं ठीक है dih thread dot sleep कितना सेकेंड इतना सेकेंड sleep कर जाओ यह try catch भी बुलेगा ठीक है तो try catch यह slip में सिर्फ इस लिए लगा रहा हूं कि थोड़ा वेट कराया server ठीक है चल गया आता हूं यहां पर ठीक है इस record को में delete करता हूं delete किया यह देखिए चल रहा है loader तीन सेकेंड चलेगा गायब होना कभे तुम ओ गायब तो हो गया मेरे बन गया infinite तक तो नहीं चल जाएगा infinite तक चल जाएगा मज़ा नहीं आएगा फिर इस पर click करता हूं आया loader गायब हो गया तो यह अब बन गया must loader तयार हो गया हमारे पास हमारे कोई माई बाप लगते हैं कि इसको रखेंगे यहां हटाईए तो उमीद है आपको इस loader इस loader को देख करके आपको बहुत ही आनंद का आनुभाव हुआ होगा और इस loader को प्रेजेंट करके आपको अत्यान्त खुसी प्रसनता दिल प्रफोल लेत हो गया होगा ठीक है चलिए तो हम कुछ और रिकॉर्ड इसमें करते हैं प्रेजेंट ठीक चलिए दिए हो गया पेज रिलोड नहीं हो रहा है हमारा HX टेक्निक काम कर रहा है मैं इस पे क्लिक करता हूं कैंसिल किया कुछ नहीं हुआ ठीक है इस पे जैसे क्लिक करूंगा कैंसे पे क्लिक करूंगा नहीं होगा इस पे क्लिक कर दूंगा सिर्फ बीच वाले का लोडर चला और किसी का लोडर नहीं चला और डिलेट हो गया रिकॉर्ड तो लोडर हमारा कंप्लिटली काम कर रहा है अब एक चीज में आपको अब एक चीज में कुछ चीज नहीं बताऊंगा ठीक है वीडियो का डियूरेशन और लंबा हो गया 17 मिनिट लग गया मैं सुचा कि जल्दी यह हो जाएगा पर कोई बात ने हमने successfully loader present किया ठीक है चलिए practice आप भी करिए बागी काम बात में करेंगे जिवन बहुत बड़ा है क्या करेंगे हर बड़ा के इतना